Welcome back to Nisha's Rainbow दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च, टमाटर, धनिया, बेसन, घिसी हुई लौकी और ये कद्दूकस की हुई आलू। ठीक है, ये चीज़ें दिखा रही हूँ मैं आपको और बना रही हूँ। यहाँ पे स्पाइस बॉक्स भी आपको दिखा दिया है और बना रही हूँ मैं कोफ्ता, कोफ्ता बना रही हूँ, राइट। और वो है लौकी और आलू का। तो ये मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ। कोफ्ते तो हम लोग यार बनाते ही रहते हैं, लेकिन कभी-कभी आप कॉम्बिनेशन करके भी बनाइए। एक कोफ्ता और है मैं बनाती हूँ, वो भी मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कुछ दिनों में। वो भी बहुत ही डिलीशियस होता है। मतलब जब मैंने उसको फ़र्स्ट टाइम बनाया था, बस अपने आप से ही एक्सपेरिमेंट किया था। थोड़ा सा एक टेंशन था दिमाग में कि पता नहीं अच्छा होगा कि नहीं, मीठा लगेगा क्या। गाजर के कोफ्ते <laughs> बनाए थे मैंने एक बारी और रियली बहुत डिलीशियस थे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारा पानी निचोड़ लिया है आलू और गो इसका लौकी का। लौकी की बजाय गोभी निकल रहा है मुँह से बार बार। और इसमें मैंने सारे मसाले, ड्राई मसाले मिला लिए हैं, बेसिक मसाले, धनिया, अमचूर और हल्दी डाल ली है थोड़ी सी, थोड़ा सा सौंफ डाला है, ये पिसा हुआ मसाला डाला है। सौंफ जो मोटी वाली होती है ना, उसको थोड़ा सा हाथ से ही क्रश करके थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा जीरा डाला है। और बहुत ही ज़रा सा यहाँ पे देखिए चौथाई चम्मच मैंने लाल मिर्च ऐड की है। नमक डालूँगी मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ग्रेवी में भी पड़ेगा, तो इसलिए ध्यान रखिएगा दोस्तों कि नमक ज़्यादा ना हो जाए। और यहाँ पे बेसन है, ये मैंने बड़े वाले तीन चम्मच ले लिए थे, तो ये बेसन ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। और इन कोफ्तों की एक खासियत है, वो खासियत क्या है कि इनको मैं फ्राई नहीं कर रही हूँ, ना डीप फ्राई कर रही हूँ, ना मैं इनको शैलो फ्राई कर रही हूँ, और विदाउट ऑयल बनाने की कोशिश कर रही हूँ। ग्रेवी में बहुत ज़रा सा ऑयल ऐड करूँगी और ये बना रही हूँ मैं एयर फ्रायर में। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करके मैं इनके बॉल्स बना लूँगी। और बॉल्स बस आपको उतना ही रखना है जितना कि इनके बॉल्स इजीली बन जाएं। ऐसा ना हो कि बहुत ही गीला हो या बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाए, टाइट हो जाएगा बहुत ज़्यादा तो हार्ड बनेंगे आपके कोफ्ते, जो कि आप काट नहीं पाएंगे आसानी से। तो यहाँ पर देखिए बॉल्स बना लिए हैं मैंने और अब इनको डाल रही हूँ मैं एयर फ्रायर में। एयर फ्रायर को कर लिया है मैंने प्री हीट।
तो टेन मिनट्स इसको प्री हीट कर लिया था मैंने वन एट्टी डिग्री पे। और अभी देखिए ये पाँच मिनट एक साइड में भूनूँगी और पाँच मिनट अदर साइड में, और बहुत अच्छे से बॉल्स बन के तैयार हो जाएंगे। और मैंने इधर चूल्हे पे चढ़ा दिया है ऑयल कढ़ाई में, तो एक साइड में मेरी ग्रेवी बनेगी। ये इतना फटाफट बना गाइस, विश्वास करिए। जो हम फ्राई करके बनाते हैं उसमें पहले हम बॉल्स को फ्राई करते हैं, फिर एक तरफ फिर ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं, वो दोहरा काम सा लगता है ना। बट इतनी आसानी से इतनी जल्दी इधर मेरी ग्रेवी तैयार हुई, इधर कोफ्ते तैयार हुए और मैंने ग्रेवी में उनको ऐड कर दिया और रोटियां बना ली। ये हमारा रात का डिनर बन रहा है एक्चुअली। और प्याज के साथ में जीरा और थोड़ा सा हींग मैंने डाल दिया है। हींग डाइजेशन के लिए अच्छा रहता है, आप किसी भी सीज़न में यूज़ कर सकते हैं। गर्मी में, बारिशों में तो ज़रूर यूज़ किया करिए और ठंड में भी। तो थोड़ा सा डाइजेशन अच्छा हो जाता है, बच्चे भी खा रहे हैं, बड़े भी खा रहे हैं। और आजकल हाजमे का प्रॉब्लम तो हर किसी को रहता है। अच्छा, ये देखिए मैंने ग्रीन मसाला बनाया था, तो इसमें लहसुन, मिर्च, टमाटर, धनिया और प्याज मैंने इसको पीस लिया है अच्छे से। और जितना मसाला बनाया था मैंने वो ज़्यादा लग रहा था तो मैंने और रख दिया फ्रिज में। और यहाँ पे जितना मुझे रिक्वायर्ड था वो मैंने भून लिया है, क्योंकि तेल ज़्यादा नहीं है इसलिए तेल तो इससे बाहर नहीं आने वाला है दोस्तों। नमक मैंने ऐड कर दिया है यहाँ पर, मसाले के साथ ही नमक भुन गया है। और यहाँ पे ऐड कर दिया है मैंने पानी। तो अब ग्रेवी की कंसिस्टेंसी हमें जितनी रखनी हो, क्योंकि हमें रोटी से खाना है इसलिए बहुत ज़्यादा हमें लाई लिक्विड ही फॉर्म में नहीं चाहिए। और आप अगर अपने कोफ्तों को ना थोड़ा सा ग्रेवी अच्छी उनकी थिक बनाना चाहते हैं तो उसके लिए बस आपको यही करना है, ये बॉल्स में से एक दो बॉल फोड़ के ग्रेवी में मिला दीजिए। बहुत अच्छी एकदम थिक ग्रेवी के साथ तैयार हो जाता है कोफ्ता। तो यहाँ पे देखिए दूसरा लॉट लगा दिया है मैंने, और ये जो है बस बन के भी पाँच मिनट में बाहर आ जाएगा। और इधर देखिए बन रही है हमारी ग्रेवी। तो ग्रेवी को हम चेक कर लेते हैं, हमने ऑलरेडी डाल दिया है इसमें सारी चीज़ें और बहुत अच्छा सा इसमें बॉयल आ रहा है। और ये हमने अपने तैयार कोफ्ते इसमें डाल दिए। तो लौकी और आलू दोनों ही पड़े हुए हैं, तो इसलिए मैं थोड़ी देर इनको ये, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ऐसे नहीं है कि टूट जाएंगे, तो इनको थोड़ी देर मैं रख के इसमें बॉईल कर लूँगी, जिससे कि कोफ्ते अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब कर लें और देखिए कितने बढ़िया बने हैं और विदाउट ऑयल। ज़रा सा मैंने इसमें लास्ट में ऐड कर दिया है मक्खन। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहिए, घर की मलाई है दोस्तों, अगर आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर सकते हैं। और लास्ट में यहाँ पे कसूरी मेथी ऐड कर दी है मैंने। गाइस विश्वास करिए बहुत ही टेस्टी था यार, ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा, मुझे बताइएगा भी कमेंट सेक्शन में आके कि आपको कैसा लगा। और ये हमारे कोफ्ते तैयार है, इसके साथ हम रोटी बनाएंगे और आप इसको लाइक करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो लाइक कर दीजिए फटाफट वीडियो अगर आपको पसंद आई है, और शेयर करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार है मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आ जाए। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा और बने रहिएगा Nisha's Rainbow के साथ।